कि दोस्तों नमस्ते हैं हमने कल एक एक एक्जाम पल किया था एलिस्ट्रेशन नमबर सेकेंड को करने का प्रयास करते हैं देखते हैं चलाओ एक्जाम पर नमबर पंद्रेशन वाली का दूसरा है फिरा दोस्तों कुईश्चन इसको पर्त के पर समझ के देखते हैं इसको कंप्यूट दा मीन बेट और गुरफ ओफ ए एंबिया स्टूडेंट ओफ यह कॉलेज फ्रॉम यह फॉलॉविंग डाटा भाई दोस्तों क्या जिस्टूडेंट के इनका बेट दे रहा हाँ इधने नमबर से और इस्टूडेंट यह हमारे नंबर तो इसको करते हैं कि फरत पहली बात तो थीषा बो लगेगा अर्थۍγα मीन का इसमें देखते हैं कि लिकर वा क्या रहा है इसमें कॉषिशन में compute of the mean बियर ओफ 36 MBA student यानि 36 MBA students हैं इनका बियर निकलर बहा रहा रहा है average में to mean लिखर वा है तो mean में इसमें बरगी दे रहा है है इसमें limit दे रहा हैं इससे तनी इससे इतनी तो बियर दे रहा है हमारा यह number of student तो इसको हम कंट्वूनिय सीरिस का फॉर्मूला आना उससे करने का प्रयास करेंगे चुरू देशता आगे देखते हैं कैसे हैं कि आप कि कि अधिए टेन केजी कि एक क्यूश्चन में गेवाने दोस्तों कि नंबर आफ इस्टुडेंट कि चम्बालीस से अर्टालीस बेड़ दे रखाये दोस्तों इसके बीच में कितने स्टुडेंट है जिनके चम्बालीस से अर्टालीस के अर्टालीस का बज़न है। कितने स्टुडेंट है दोस्तों तीन नंबर आफ इस्टुडेंट तीन ऐसे देखते हैं इसमें कितने गुननचास से लेके तिरेपन तक कितने स्टुडेंट है जिनके इन जिनका इतना बज़न है चार स्टुडेंट है जिनका दोस्तों गुननचास से तिरेपन क्लो वह एसे ही इसी परकार 69 से लेकर 63 ऐसे कितने बच्चे दोस्तों साथ और 64 से लेकर 68 ऐसे कितने बच्चे नौ और गुनेतर से लेकर तैतर तक कितने बच्चे आठ तो हम इसको एप बोलते हैं आविरती याने कि कितने इस्टुड़ेंटों की आविरती हो रही है इसके बीच में इसका मतलब यह होता है इसको हम बोलते हैं आविरती प्रिक्ट्वेंसी यह हमारे स्टुड़ेंट है दोस्तों यह चंबाली से लेकं 48 तक लिरहागी, तो इसको हम अपर करेंगे दूसरी में, इसको हम 1 एक सरी मान कीछ, ये को और है दोस्तो, इसको ऐसे मान की चलते हैं, दूबारा से जाल से बेट को देखते हे, दोस्तो इसमें, और इसमें difference कितने का he, 28 और ये कितने का he, गुन अन्चार्त, तो इनमें difference कितना एक, मेसा, जितना difference होता है ंसमें दो का भाग देते हैं, जैसे एक में हम 2 का भाग देंगे तो कितना आता दोस्तों 0.5 ठीक है दोस्तों , तो आमिसमें क्या है इसको तो बोलते हैं इसमें ना मैं इसको पॉइंट पांच को तो एड़ करेंगे और इसमें लेस करेंगे ठीक है दोस्तों देवाँ 44.5 से लेके 48.5 ऐसे यसी फिरकार देखेंगे 48.5 से लेके 53.5 और 54.5 से लेके sorry दोस्तों 53.5 से लेके कितना है 48.5 ऐसे आगे चलते हैं यह कितना है 48.5 से लेके 63.5 दोस्तों हमें इसमें ये वाली है ने ये वाली दोस्तों इसमें तो कम करना है और इसमें एड़ करना है पॉइंट पाइब आगे ऐसे देखते जाते हैं यह कितना है इसमें पॉइंट 5 कम करिंग कितना हो जाएगा 63.5 से लेके 68.5 इसमें क्या हो जाएगा एड इसमें क्या होगा less less कितना होगा कुने तरन नमें से 0.5 गई तो 68.5 से लेके 73.5 ओके दोस्तों ये कितना बेटा केजी में इसकी हमें क्या mid value लिकानी परेगी mid value mid value लिकानी के लिए दोस्तों इसको और इसको जोड की इसमें भाग देना होता है दो का चलो आइकर करके देखते हैं ये माँ पास calculator है calculator में करके देखते हैं ये कितना है दोस्तों 24.5 प्लस 48.5 कितना होते है दोस्तों 33.5 बाग देंगे हम कितने का 2 गा 50.6 48.6 ऐसे हागे देखते हैं दोस्तों 48.5 5 प्लस त्रेथ पुंट 5 पांच भाग 2 एक्यामन स्रेथ जी सोलक प्लस अठावन पॉंट 5 डूख चपन और तामन पांच प्लस थीरे सट पॉंट पांच बाग दो एकशत तरे सट पॉंट पांच प्लस और सट पॉंट पांच डिवाइड टू 66 दोस्तो 68.5 प्लस 73.5 डिवाइड़ टू यह कहता है ओके दोस्तो दोस्तो इसमें सायद गरवड़ी होगी हम से इसको दोबारा देखते है 44.5 प्लस 48.5 डिवाइड़ टू इसमें दोस्तो लेस करना होता है हमको सॉरी इसमें मैंने एड़ी कर दिया तो यह हो जाएगा 43.5 सॉरी दोस्तों माफ खाना यह कितना हो गया इसको उपर लग देता हूं 43.5 प्लस 48.5 पहली वाली इसमें पॉइंट 5 कम करना होता है और इसमें एड़ करना होता है ओके दोस्तों देखते है तरिया 40.5 प्लस 48.5 डिवाइड़ टू पॉर्टी सिक्स अब इसमें क्या है हमें एफ और एम एफ क्या हमारा यह और एम क्या है यह इसको बोलते हैं एम भी बोलते हैं इसको मिड़ वेली बोलते हैं सॉल्ड में तो इस एफ का रहेम का इंड़ कोणा करना होता है इसमें तो दोस्तों कोणा करके है तो पॉर्टी सिक्स इंटू तीन 138 ऐसे दोस्तों मैं चल्दी चल्दी कर लेता हूं एक क्या मान कोणा अच्छा तो सुच्छा कोणा कोणा अच्छ दोसो अससी दोस्तों आप भी देख सकते हैं कैलक्रोटर कैलक्रोटर हमाले लिए एलाव होता है 60 गुणा साथ 423 चासर गुणा नो और 71 गुणा दोस्तों आठ खरते हैं तो कितना आता है 568 इसमें कुछ नहीं है दोस्तों इसका और इसका गुणा करना है आपस में इसका और इसका इसका और इसका गुणा करना है इसका और इसका मिड़ वैल्यू इंटू फ्रेक्ट्वेंसी इन दोनों का गुणा होता है आपस में के बीच में गुणा का मतलब है तो हमें इसको समेशन एफ एम या इसका मतलब समेशन का मतलब होता है योग और इनका आपस में उगणा करके कितना योग आता है इसको देखते हैं इसको दोस्तों केल्सी पर देखते हैं 138 प्लस 204 प्लस 280 प्लस 427 प्लस 500 चौरेन में प्लस 500 268 प्लस एक बाद दोस्तों दोबारा करके देखते हैं चेक करते हैं गलत है सही है 138 प्लस च्यार दोस्तों सी 427 प्लस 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 चौरेन में 568 योग कितना है था इसका 2211 जोग कितना योग है इसको देखते हैं वैसे क्योश्चन हमको गिवन था और फिर भी जोड लेते हैं तीन और चार साथ, साथ और पांच बारे, बारे, और साथ गुन्नीस, गुन्नीस और आठ, गुन्नीस और नो, गुन्नीस और नो, गुन्नीस और नो, अट्ठाइस, अट्ठाइस और आठ, दोस्तों, 36, तो इसमें continuous वाला दोस्तों फॉर्मुला लगेगा, क्योंकि इसमें आ तो हम continuous का formula लगा दें तो continuous का formula क्या है summation x वार बरावर सुरी दोस्तों x वार बरावर summation fm upon summation f तो fm का मतलब दोस्तों यह आएगा हमारे जो हमारी जो value आईए ने इसको इस जगर represent करेंगे और question को खरके देखेंगे हमारा answer आता है या नहीं है तो summation fm करना आया था दोस्तों 211 है sorry दोस्तों 2211 है आया था divided यह यह आप करना था 36 इसको केल्सी से डिवाइड करके देखते है एक सट पॉन एक तारीस कि देखो दोस्तों बिल्कुल हमारा answer सही है अभी इसी पिरकार दोस्तों अगर आपको समझ में नहीं है में दोबारा बता दूंगा हम दूसरा आप question करने जा रहे हैं कि दोस्तों कमेंट में बताना question समझ में आरा है नहीं आरा अधा अधा अधा